Hello children, welcome to Let's Learn Primary Basics.
प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम द्वित्व व्यंजन के बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। द्वित्व का अर्थ होता है दो। जब दो समान व्यंजन एक साथ प्रयोग हों उसे द्वित्व व्यंजन कहते हैं। किसी शब्द में जब एक व्यंजन दो बार प्रयोग होता है तो उसे द्वित्व व्यंजन कहते हैं और इसमें पहला व्यंजन स्वर रहित होता है और दूसरा व्यंजन स्वर सहित होता है। हिंदी में स्वर रहित व्यंजन को दर्शाने के लिए हम या तो हलंत का प्रयोग करते हैं या उसे आधा लिखते हैं। जैसे बच्चा, यहाँ आप देखेंगे च का प्रयोग दो बार हुआ है, एक बार आधा च यानी स्वर रहित च और एक बार पूरा च यानी स्वर सहित च। जैसे बिल्ली, यहाँ पर ल का प्रयोग दो बार हुआ है और एक बार आधा ल यानी स्वर रहित ल है और एक बार स्वर सहित ल है जिसमें ई स्वर लगा हुआ है, इसीलिए बिल्ली में द्वित्व व्यंजन का प्रयोग है। आगे शब्द है कद्दू। यहाँ पर आप देखेंगे कि द का प्रयोग दो बार हुआ है और एक बार द स्वर रहित है और एक बार स्वर सहित है जिसमें उ स्वर लगा हुआ है, इसीलिए कद्दू में द्वित्व व्यंजन का प्रयोग किया गया है। आगे है गत्ता। यहाँ पर त का दो बार प्रयोग किया गया है, एक बार स्वर रहित यानी आधा त और एक बार स्वर सहित यानी आ के साथ जुड़ा हुआ। आगे शब्द है पट्टा। यहाँ पर आप देखेंगे ट का प्रयोग दो बार हुआ है और एक बार स्वर रहित ट है और एक बार स्वर सहित यानी आ के साथ जुड़ा हुआ ट है। यहाँ शब्द बना पट्टा। तो आइए अब हम कॉपी में द्वित्व व्यंजन वाले शब्दों को लिखकर पढ़ने का अभ्यास करते हैं। द्वित्व व्यंजन है वो बनेगा क से, स्वर रहित क और स्वर सहित क मिलकर बनेंगे क का द्वित्व व्यंजन, जहाँ पर हम स्वर रहित को आधे क से दर्शाएंगे और स्वर सहित को पूरे क से दर्शाएंगे। तो ये है क का द्वित्व व्यंजन। इससे कुछ शब्द देखते हैं। मक्का, मक्का, धक्का, चक्की, चक्की, हक्का बक्का, हक्का बक्का।
चक्कर, बड़ा है शब्द, लेकिन अगर आप समझ गए हो क के द्वित्व व्यंजन को और इसके उच्चारण को तो बहुत आसान होगा लिखना। चक्कर, शक्कर, शक्कर, इक्कीस, इक्कीस, तरक्की, जो हम सब सिर्फ पढ़ाई के द्वारा ही पा सकते हैं और मेहनत के द्वारा, तरक्की। अगला जो द्वित्व व्यंजन है वो है ग से बनने वाला, जहाँ पर स्वर रहित ग और स्वर सहित ग कुछ इस तरीके से हम लिख सकते हैं, आधा ग और पूरा ग। इसकी आप कैसे लिखेंगे इसको समझ लीजिए, आधा ग और पूरा ग। और ग के द्वित्व व्यंजन से बनने वाले कुछ शब्द हैं जग्गू, ये नाम हो सकता है, चुग्गा, पगड़ और मग्गो। मग्गो भी किसी का उपनाम हो सकता है। तो ये सभी ग के द्वित्व व्यंजन वाले शब्द हैं। अगला द्वित्व व्यंजन है जो स्वर रहित च और स्वर सहित च से मिलकर बनता है और इसको लिखने का तरीका है आधा च, जो हम स्वर रहित च लिख रहे हैं, और उसके बाद पूरा च कुछ इस तरीके से। और च के द्वित्व व्यंजन से बनने वाले शब्द हैं बच्चा, बच्चा, उच्च, उच्च का मतलब ऊंचा, कच्ची, कच्ची, सच्चा, सच बोलने वाला जो होता है वो होता है सच्चा, खच्चर, खच्चर, उच्चारण, उच्चारण। उच्चारण का मतलब किसी भी शब्द को बोलने का तरीका, पढ़ने का तरीका, उसे बोलते हैं उच्चारण। बच्चू, ये सभी च के द्वित्व व्यंजन हैं। आगे हम लिखेंगे ज के द्वित्व व्यंजन वाले शब्द, जिसमें हम स्वर रहित ज और स्वर सहित ज का प्रयोग करेंगे और ज के द्वित्व व्यंजन को हम आधे ज और पूरे ज से दर्शाते हैं कुछ इस तरीके से। इसके कुछ शब्द हैं लज्जा, सज्जा। सज्जा मतलब डेकोरेशन जो होती है इंग्लिश में, उसे हम हिंदी में सज्जा बोलते हैं। सज्जा, रज्जो, रज्जो, सज्जन, और थोड़ा सा अलग उज्जैन एक जगह का नाम है जो कि मध्य प्रदेश में है और उसे लिखने का तरीका कुछ मुश्किल नहीं है, बस ए की मात्रा लगा दी जब हमने उज्जैन लिखा। आगे हम म का द्वित्व व्यंजन लिखेंगे जो स्वर रहित म और स्वर सहित म को मिलाकर बनेगा और इसे हम दर्शाएंगे आधे म और पूरे म से, कुछ इस तरीके से। और म से बनने वाले जो द्वित्व व्यंजन के शब्द हैं वो है अम्मा, अम्मा, मम्मी, कुछ इस तरीके से लिखेंगे। चम्मच, चम्मच। उसके बाद सम्मान, आदर सम्मान हम अपने बड़ों को देते हैं। उम्मीद, उम्मीद। धम्म, धम्म पुस्तक का नाम हो सकता है जो धम्म। आगे हम द का द्वितीय व्यंजन लिखेंगे जो बनेगा स्वर रहित द और स्वर सहित द को मिलाकर। और इसको लिखने का तरीका देखिए कुछ इस तरीके से है। ये है हमारा आधा द और इसी के नीचे ही हम लिखेंगे पूरा द, कुछ इस तरीके से। तो द का जो द्वित्व व्यंजन है वो हम इस तरीके से लिखेंगे। आ, एक बार फिर देख लीजिए, आधा द और उसके नीचे पूरा द, ये है द का द्वित्व व्यंजन। और इससे बनने वाले जो कुछ शब्द हैं वो हैं गद्दा। देखिए गद्दा, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं गद्दा। यहाँ पर आप देखेंगे स्वर रहित द है और स्वर सहित द है, और जब द्वित्व व्यंजन के रूप में लिखेंगे तो हम इस तरीके से लिखेंगे। ऐसे ही शब्द है रद्दी, ये देखिए आधा द पूरा द दोनों हमने मिलाकर लिखे हैं। और अगर आप इसे दूसरे तरीके से लिखना चाहते हैं तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। बस हमने इन दोनों को मिलाकर इस तरीके से लिखा है, इसीलिए ये आपको देखने में अलग लग रहे होंगे लेकिन बोलने में बिल्कुल एक जैसे ही हैं। आगे है कद्दू, ये देखिए ऊ की मात्रा नीचे लगा दी और अलग तरीके से जब हम लिखेंगे तो हम ऐसे लिख सकते हैं कद्दू। आगे है चद्दर, चद्दर।
और इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। आगे हम प का द्वित्व व्यंजन लिखेंगे, जो बनेगा स्वर रहित प और स्वर सहित प से। और आधा प हम कुछ इस तरीके से लिखते हैं और पूरा प इस तरीके से लिखते हैं। ये है प का द्वित्व व्यंजन और इससे बनने वाले कुछ शब्द हैं धप्पा, जो हम खेल खेलते हैं छुपन छुपाई का, उसमें धप्पा करते हैं। धप्पा, बप्पा, गणपति बप्पा, गप्पू, कुछ इस तरीके से, छप्पन छप्पन, कुछ इस तरीके से लिखेंगे। टप्पा, थप्पड़, शरारत करने पर ज़रूर पड़ता है मम्मी से थप्पड़। और आगे हम ब का द्वितीय व्यंजन देखते हैं, जो बनेगा आधे ब से और पूरे ब से, और इसे हम लिखेंगे कुछ इस तरीके से, आधा ब और फिर पूरा ब। और इस ब के द्वितीय व्यंजन के कुछ शब्द हैं धब्बा, धब्बा, अब्बा, बब्बर, बब्बर शेर होता है, बब्बर, गब्बर, झब्बर, झब्बर झब्बर बालों वाले झबरू जिसे बोलते हैं वो होता है झब्बर। नब्बे, नब्बे मतलब नाइन्टी को हिंदी में हम नब्बे बोलते हैं, तो उसे भी हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। आगे है ल का द्वित्व व्यंजन, जो बनेगा स्वर रहित ल और स्वर सहित ल को मिलाकर, और इसको लिखने का तरीका है आधा ल और पूरा ल। और इससे बनने वाले कुछ शब्द हैं छल्ला, छल्ला, हल्ला, जो बच्चे बहुत करते हैं क्लास में, बिल्ली, बिल्ली, कुछ इस तरीके से, उल्लास, उल्लास का मतलब खुशी, जो त्योहारों पे हर्ष और उल्लास हमारे मन में होता है। और थोड़ा सा बड़ा वर्ड है पल्लवी, लेकिन मुश्किल बिल्कुल नहीं है अगर आप लिखना सीख लें। पल्लवी, और हमारे भारत की राजधानी दिल्ली, ये भी द्वित्व व्यंजन से बनी हुई है। आगे है त का द्वित्व व्यंजन, जो बनेगा स्वर रहित त और स्वर सहित त को मिलाकर, और इसको आप दो तरीके से लिख सकते हैं। देखिए, ये स्वर सहित त और ये स्वर रहित त, एक तो ये तरीका है और दूसरा तरीका जो आप इसको लिख सकते हैं वो कुछ इस तरीके, स्वर सहित त और स्वर रहित त। तो ये दोनों ही त के द्वित्व व्यंजन हैं। इसमें आप कंफ्यूज नहीं होगे कि ये गलत है या ये गलत है, ये दोनों ही सही हैं और दोनों ही हम हिंदी में यूज़ करते हैं। इसके कुछ शब्द देखते हैं। पत्ता, या तो आप ऐसे लिख सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये भी बिल्कुल ठीक है, पत्ता। आगे शब्द है कुत्ता, ऐसे भी लिख सकते हैं और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, कुत्ता। आगे है छत्ता, ऐसे लिख सकते हैं छत्ता। आगे उत्तर, प्रश्न का होता है उत्तर। सत्तर, सेवेंटी को आप हिंदी में सत्तर बोलते हैं। चौहत्तर, चौहत्तर, तो ये है त का द्वितीय व्यंजन। आगे आप देखेंगे ट का द्वितीय व्यंजन जो बनता है स्वर रहित ट और स्वर सहित ट को मिलाकर, और इसको भी हम लिखते हैं कुछ इस तरीके से, आधा ट और इसी के नीचे एक और ट, तो ये है स्वर रहित ट। इस तरीके से लिखेंगे क्योंकि ये नीचे से गोलाई लिए हुए हैं, इसीलिए हम इसी के आधे के नीचे अगर एक और लगाते हैं तो ये ट का द्वित्व व्यंजन बनता है। इसके कुछ शब्द हैं खट्टा, और खट्टा को भी आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं जैसे हमने द का द्वित्व व्यंजन था वो वाले शब्द लिखे थे। दोनों ठीक हैं, गलत कोई भी नहीं है। आगे है लट्टू, कुछ इस तरीके से, और इसको भी आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ये भी गलत नहीं है। आगे है छुट्टी, छुट्टी को भी आप ऐसे भी लिख सकते हैं और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, दोनों सही हैं। मिट्टी, मिट्टी, भुट्टा, भुट्टा जो हम भून कर खाते हैं।
कट्टर, वो आप कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। आगे है न का द्वित्व व्यंजन जो बनेगा स्वर रहित न और स्वर सहित न को मिलाकर, और उसको लिखने का तरीका है ये आधा न और पूरा न। और कई जगह आप किताबों में देखेंगे इस तरीके से लिखा होता है, तो ये भी ठीक है, लेकिन आम तौर पर हम जब लिखते हैं हाथ से तो हम इस तरीके से लिखते हैं। और न के द्वित्व व्यंजन के कुछ शब्द हैं अन्न, जो हम अनाज खाते हैं उसे बोलते हैं अन्न, गन्ना, पन्ना, मुन्ना, तमन्ना, तमन्ना, विभिन्न, विभिन्न का मतलब अलग अलग, वो भी हम इस तरीके से लिख सकते हैं। आगे है ड का द्वित्व व्यंजन जो बनेगा स्वर रहित ड और स्वर सहित ड को मिलाकर, और आप देखेंगे ड नीचे से गोलाई लिए हुए है तो ये भी ट के जैसे बनेगा कुछ इस तरीके से, एक के ऊपर एक। और इसके कुछ शब्द हैं लड्डू, ये देखिए लड्डू, और इसको भी आप ऐसे लिख सकते हैं, ये भी बिल्कुल ठीक है। गुड्डा ऐसे लिखेंगे और इसको भी आप हलंत लगाकर भी ऐसे भी लिख सकते हैं, गुड्डा। आगे है गुड्डी, गुड्डी में भी आप ऐसे लिखेंगे और आप चाहें तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं गुड्डी। आगे है स का द्वित्व व्यंजन जो बनेगा स्वर रहित स और स्वर सहित स को मिलाकर, और हम इसे लिखेंगे आधा स और पूरा स इस तरीके से। और इसके कुछ शब्द हैं रस्सी, लस्सी, लस्सी, मिस्सी, मिस्सी रोटी जो बेसन से बनती है, गुस्सा, किस्सा, और थोड़ा सा बड़ा शब्द है गुस्सैल। मुश्किल नहीं है, बस हमने ए की मात्रा लगाकर ल लिख दिया, गुस्सैल। तो ये सारे जो शब्द हैं ये हमने आज सीखे हैं द्वित्व व्यंजन वाले, और हमने अलग-अलग द्वित्व व्यंजन से मिलकर बनने वाले शब्दों को किस तरीके से लिखना है ये सीखा है। अगर आप अच्छे से समझ गए हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसी बहुत सारी वीडियोस चैनल पर उपलब्ध हैं और नई नई वीडियोस लेकर हम आते रहते हैं। तो अगले वीडियो तक सीखते रहिए और स्वस्थ रहिए। बाय बाय, टेक।